आज हम दो ऐसे मेजर मिथ्स के बारे में बात करेंगे जिसकी वजह से बहुत सारे लोग परेशान हैं और बहुत सारे लोग अपना फैट लॉस का एंड मसल गेन का and end of the day अपना फिटनेस का गोल अचीव नहीं कर पाते। सो, आज हम कम्प्लीटली इन्हीं मिथ्स के बारे में बात करेंगे और उसका आखिर में सॉल्यूशन भी ढूंढेंगे। सो, आखिर तक बने रहिए मेरे साथ। सो गाइज, मेरा नाम है प्रमोद और आप देख रहे हैं Essa fitness academy. सो पहला मिथ ये है कि अगर आपको फैट लॉस करना है तो आपको स्वेट आना ज़रूरी है। जितना ज़्यादा स्वेट आएगा उतना ज़्यादा आपका फैट बर्न होगा। ये आपने बहुत बार सुना रहेगा <clears throat> किसी के भी थ्रू, राइट। इसलिए बहुत सारे लोग ट्राई करते हैं एसी या फिर फैन बंद करके वर्कआउट करेंगे, जैकेट, हुडीज़, स्वेट शर्ट पहन के वर्कआउट करेंगे, क्योंकि उनकी थिंकिंग ये है कि जितना ज़्यादा स्वेट हमारी बॉडी करेगी उतना ही ज़्यादा हमारे बॉडी से फैट बर्न होके निकलेगा। या फिर कई सारे लोग स्टीम बाथ या फिर सोना बाथ लेते हैं, उनका थिंकिंग ये है कि स्टीम बाथ सोना बाथ लेने से ज़्यादा स्वेट आएगा और हमारा फैट लॉस होगा। अब क्या ये सच है, इसके बारे में हमें बात करनी होगी और इसके लिए हम साइंटिफिक आंसर ढूंढेंगे कि ये कितना सच है। ओके, पहले हम देखते हैं कि स्वेट क्या है और कौन से कौन से कंडीशन में हमें स्वेट आ सकता है। ओके, सो स्वेट एक नेचुरल प्रोसेस है हमारे बॉडी की। जब भी हमारे बॉडी का टेम्परेचर बढ़ता है तो हमारी बॉडी क्या करती है, उस टेम्परेचर को कूल डाउन करने के लिए या फिर उस टेम्परेचर को नीचे लाने के लिए बॉडी में जो वाटर स्टोर होता है उसको बाहर निकालती है। जो हमारे स्किन के जो पोर्स होते हैं वहाँ से बाहर निकलता है और वो वाटर हमारे स्किन के ऊपर इवेपोरेट हो जाता है और उसकी वजह से हमारे स्किन का टेम्परेचर या फिर हमारे बॉडी का टेम्परेचर कम होने में हेल्प मिलती है। ओके, सो ये बेसिकली आपके बॉडी में जो वाटर था वो बाहर निकला है आपके बॉडी का टेम्परेचर कम करने के लिए। ओके, अब ये पसीना कब आएगा, स्वेट कब कब आ सकता है आपको, इसके लिए एक तो आप किस टेम्परेचर में या फिर आप किस एनवायरनमेंट में हो इसके ऊपर डिपेंड करता है। जैसे कि आपने ये भी फील किया रहेगा कि गर्मी में आपको बहुत ज़्यादा स्वेट आता है, ठंड के सीज़न में आपको स्वेट कम आता है, क्योंकि आपका जो एनवायरनमेंट है बाहर का वो गर्मी में बहुत ज़्यादा रहता है टेम्परेचर और ठंड में टेम्परेचर कम होता है। इसकी वजह से आपकी बॉडी भी उसके हिसाब से खुद का टेम्परेचर मेंटेन करती है। ओके, जैसे कि आप जिम में जाते हो तो जिम में अगर आप एक अच्छे जिम में जा रहे हो जहाँ पे एसी है, सो वहाँ का जो टेम्परेचर होता है वो एकदम ठंडा रहता है, वहाँ पे आपको बॉडी आपकी ज़्यादा स्वेट नहीं करेगी। बट अगर आप लोकल जिम में जाओगे तो वहाँ पे एसी नहीं होते, फ़ैन होते हैं, तो जितना टेम्परेचर डाउन एसी जिम में होता है उतना लोकल जिम में नहीं होता। तो आप किस एनवायरनमेंट में वर्कआउट करते हो ये डिपेंड करता है। दूसरी बात यह है कि आपने कौन से क्लोथ्स पहने, कपड़े क्या पहन रहे हो आप एक्सरसाइज करने के लिए। कुछ लोग स्पोर्ट्स क्लोथ्स पहनते हैं, <clears throat> एक्टिव वेयर्स पहनते हैं। ये जो एक्टिव वेयर्स है, स्पोर्ट्स के लिए जो क्लोथ्स बने हैं वो प्रॉपरली ब्रीदेबल होते हैं। ये एक्टिव वेयर्स में आपके बॉडी को ज़्यादा स्वेट नहीं आता, आपके बॉडी का टेम्परेचर वो कपड़े अच्छी तरह से मेंटेन करते हैं। कुछ लोग जैकेट, स्वेट शर्ट या फिर हुडीज पहन के वर्कआउट करते हैं, तो वहाँ पे आपके बॉडी को बहुत ज़्यादा स्वेट आएगा क्योंकि वो ब्रीदेबल नहीं होते। तीसरी चीज़ ये है कि आपका जेनेटिक्स, हाँ जेनेटिक्स भी मैटर करता है। कुछ लोगों के जीन्स ऐसे होते हैं कि बहुत ज़्यादा स्वेट करते हैं वो लोग, कुछ लोगों को बहुत ज़्यादा स्वेट नहीं आता, बहुत कम स्वेट करते हैं वो लोग, तो आपके जीन्स भी मैटर करते हैं। या फिर आप एक्सरसाइज कर, कर रहे हो तो एक्सरसाइज के पहले कितना टाइम पहले आपने मील लिया है, आपने जो आपका खाना था, मील था, प्री वर्कआउट मील, वो कितना टाइम पहले लिया है, उसके ऊपर भी आ, आपको स्वेट कम आएगा या फिर ज़्यादा आएगा, ये डिपेंड करता है। अगर आपके वर्कआउट के और मील के बीच में कम समय है तो आपकी बॉडी ज़्यादा स्वेट करेगी, क्योंकि उस फूड का डाइजेशन करना भी एक बॉडी का फंक्शन है, तो उस उस फंक्शन के लिए भी बॉडी को कैलोरीज बर्न करने पड़ते हैं और उसके वजह से भी आपको स्वेट आ सकता है। एंड स्वेट आने का और एक रीज़न हो सकता है कि आपका मूड कैसा है, आप नर्वस हो, आप एक्साइटेड हो, तो ये दोनों कंडीशन में आपको स्वेट आता है। तो यहाँ पे आपके बॉडी में हार्मोनल इम्बैलेंस होते हैं, स्ट्रेस हार्मोन बढ़ते हैं, तो स्ट्रेस हार्मोन बढ़ गया तो आपकी बॉडी ज़्यादा स्वेट करनी भी लगती है। सो ये था आपका स्वेट मैकेनिज्म, राइट, कि जब जब आपके बॉडी का टेम्परेचर हाई होता है उस टेम्परेचर को लो करने के लिए आपकी बॉडी वाटर बाहर निकालती है, जो आपके बॉडी में स्टोर हुआ है वाटर, उसको। अब हम बात करते हैं कि ये स्वेट आना एंड फैट लॉस होना, ये दोनों चीज़ का आपस में कुछ कनेक्शन है क्या? तो इसका आंसर है बिल्कुल भी नहीं। ये दोनों चीज़ें बिल्कुल भी अलग-अलग है। फैट लॉस क्यों होता है या फिर फैट लॉस कैसे होता है? जब भी आप आपके बॉडी का वर्क बढ़ाते हो, लोड बढ़ाते हो या फिर बॉडी का काम बढ़ाते हो, तो वो काम करने के लिए आपके बॉडी को एक्स्ट्रा एनर्जी की ज़रूरत होती है। और ये जो एक्स्ट्रा एनर्जी है आपकी बॉडी फैट से लेती है, बट उस फैट को एटीपी में कन्वर्ट करके वो फैट बर्न होता है और एटीपी में कन्वर्ट होके वो आपको एनर्जी प्रोवाइड करता है। वो वाटर के फॉर्म में बाहर नहीं निकल सकता बॉडी के। ओके, सो आपको क्या करना है, फैट लॉस अगर आपको अच्छे तरह से करना है तो आपको बॉडी को लोड देना है, बॉडी का काम बढ़ा देना है। अभी ये किस तरह बढ़ाओगे, आपको वेट ट्रेनिंग जब आप करोगे तो आप मसल को ब्रेक डाउन करोगे, और मसल जब ब्रेकडाउन होगा तो बॉडी उसका रिपेयरिंग का काम करेगी, मतलब बॉडी का आपने काम बढ़ा दिया। या फिर आप कार्डियो ट्रेनिंग कर रहे हो तो आपको रनिंग करना पड़ेगा, जॉगिंग करना पड़ेगा, तो उस ये आपका बॉडी का रेगुलर काम नहीं है।
तो आपके बॉडी का काम बढ़ गया, बॉडी को, बॉडी का लोड बढ़ गया, और इसके लिए बॉडी ने क्या किया, इस फैट को एटीपी में कन्वर्ट करके एनर्जी के फॉर्म में यूज किया। ओके, और ये स्वेट क्या है? स्वेट मतलब आपके बॉडी से जो वाटर लेवल है वो ड्रॉप हो रही है, और ये रिस्की हो सकता है आपके लिए। जितना ज़्यादा पसीना आएगा ड्यूरिंग वर्कआउट उतना आपका रिस्क फैक्टर बढ़ेगा ड्यूरिंग वर्कआउट, क्योंकि जब आपके बॉडी से ज़्यादा वाटर लॉस होता है तो उस वाटर में सिर्फ पानी नहीं होता, उसमें इलेक्ट्रोलाइट्स होते हैं, उसमें मिनरल्स होते हैं, और ये इलेक्ट्रोलाइट्स मिनरल्स क्या करते हैं, आपकी इम्यूनिटी सिस्टम को स्ट्रॉन्ग रखने के लिए हेल्प करते हैं, राइट। तो अगर आपने वाटर लॉस कर दिया तो आपकी बॉडी डिहाइड्रेट हो जाएगी, आपको हीट स्ट्रोक आ सकता है, आपको हीट क्रैम्प्स आ सकते हैं। तो आपको ड्यूरिंग वर्कआउट जितना बॉडी को आप हाइड्रेट रख सकते हैं उतना आपको हाइड्रेटेड रखना है। बहुत ज़्यादा पानी पीना है, जितना आपको चाहिए उतना ड्यूरिंग वर्कआउट पानी पीना है, एक्सरसाइज के पहले पानी पीना है, पूरे दिन में कंटिन्यूस पानी पीते रहना है ताकि आपकी बॉडी कंटिन्यूस हाइड्रेटेड रहे। साथ में आपको ये ट्राई करना है कि जब भी आप एक्सरसाइज करोगे तो वो एक्सरसाइज आपको एसी जिम में या फिर कूल टेम्परेचर में करना है ताकि आपकी बॉडी कम से कम स्वेट करे। और इसीलिए ये बड़े-बड़े जिम्स में बहुत सारे एसीज लगाए हुए रहते हैं ताकि आपकी बॉडी कम से कम स्वेट करे, और कम से कम स्वेट करने से आपके बॉडी का जो हाइड्रेशन लेवल है वो मेंटेन होगा और आपकी इम्यूनिटी सिस्टम स्ट्रांग रहने में हेल्प मिलेगी। सो ये मिथ का आपको आंसर मिल गया। फैट लॉस होना एंड स्वेट होना, ये दोनों चीज़ें का आपस में कोई भी कनेक्शन नहीं है। ड्यूरिंग वर्कआउट आपको ट्राई करना है कि आपको कम से कम स्वेट आना चाहिए। ओके, अब कुछ लोग क्या करते हैं जिनको स्वेट ही कम आता है, उनके जेनेटिक्स ही वैसे है कि उनकी बॉडी कम स्वेट करती है, तो वो लोग क्या करते हैं कि उनको स्वेट नहीं आया तो उनके दिमाग में ये है कि मेरे को फैट लॉस नहीं होगा, और इसके लिए वो ओवर ट्रेनिंग करते हैं, बहुत टाइम तक वर्कआउट करते रहते हैं, और इसकी वजह से होगा क्या कि आपका मसल लॉस भी हो सकता है, और आपने स्वेट ज़्यादा कर लिया तो आपके बॉडी में डिहाइड्रेशन भी हो सकता है। सो स्वेट आना ज़रूरी नहीं है फैट लॉस होने के लिए। हाँ, स्वेट आने के अलग से फ़ायदे हैं, वो आप जाके मेरे पिछले वीडियो में देख सकते हो, बट ड्यूरिंग वर्कआउट आपको ट्राई करना है कि कम से कम स्वेट आए। ओके, दूसरा एक मेजर मिथ है Fitness industry में कि अगर आपको मसल बढ़ाने हैं, मसल गेन करने हैं, तो आपको पेन होना ज़रूरी है। इसको बोलते हैं सोरनेस। तो जितना ज़्यादा सोरनेस आएगा उतना ज़्यादा आपका मसल गेन होगा, ऐसे लोगों को लगता है। इसके ऊपर एक स्लोगन भी बनाया हुआ है कि No pain no gain. तो ये कितना सही है या फिर ये एक्चुअली सही है क्या, तो इसके बारे में भी हम साइंटिफिक आंसर ढूंढेंगे इसका। तो पहले हम बात करेंगे सोरनेस क्या है और ये कौन सी कौन सी कंडीशन में हमारे बॉडी में आ सकता है। तो सोरनेस एक बॉडी का रिएक्शन है जब आप कोई भी एक्टिविटी फर्स्ट टाइम करते हो या फिर बहुत टाइम के गैप के बाद करते हो, तब आपकी बॉडी सोरनेस के फॉर्म में उसको रिएक्ट करती है। क्योंकि एक तो उस एक्टिविटी की आपको आदत नहीं थी, या फिर आप उस एक्टिविटी को बहुत टाइम के बाद कर रहे हो, बहुत बड़े गैप के बाद कर रहे हो, तो आपकी जो आदत थी वो अभी छूट गई थी। इसको अगर एग्जाम्पल के फॉर्म में हम अगर देखेंगे तो जो लोग न्यूली जिम ज्वाइन करते हैं और जिम में जब उनका फर्स्ट डे सेकेंड डे रहता है तो बहुत ज़्यादा सोरनेस आता है उनके बॉडी में, राइट। बट वो जैसे जैसे रेगुलर हो जाते हैं जिम में तो धीरे धीरे उनकी बॉडी उस चीज़ के लिए या फिर उस एक्टिविटी के लिए यूज टू हो जाती है और वो सोरनेस धीरे धीरे कम होने लगता है। या फिर जो लोग ने छः महीना जिम गए और बाद में एक साल का गैप हुआ, एक साल के बाद अगेन जिम ज्वाइन कर रहे हैं, तो भी उनके बॉडी में वापस सोरनेस आएगा, क्योंकि उनकी जो आदत थी, उनकी बॉडी जो यूज टू हो गई थी वो अभी वापस फ्रेश हो गई है, वो आदत उनकी छूट गई है। तो वापस इसको यूज टू होने के लिए टाइम लगा और तब तक आपके बॉडी में सोरनेस आएगा, राइट। या फिर आप रेगुलर जिम में हो और आप वेट बढ़ा रहे हो, पाउंडेज बढ़ा रहे हो। फॉर एग्जांपल जैसे आप 50 किलो से बेंच प्रेस कर रहे थे काफ़ी दिनों से, बट कुछ टाइम के बाद आपने 50 का 60 किलो कर दिया और 60 किलो का बेंच प्रेस कर रहे हो, तो अभी 10 किलो का लोड बढ़ा है और ये आपके बॉडी के लिए नया है, बॉडी उसके लिए प्रिपेयर नहीं थी, तब क्या हो सकता है, आपके बॉडी में सोरनेस आ सकता है। या फिर आप 50 किलो से अभी तक 10 रिपीटिशंस कर रहे थे बेंच प्रेस के, बट अभी आप 10 की जगह 15 रिपीटिशंस कर रहे हो, 16 17 रिपीटिशंस कर रहे हो, तो इसके लिए भी बॉडी रेडी नहीं थी आपकी, राइट। मतलब आपने ये क्या किया, नई एक्टिविटीज़ की या फिर आपके एक्टिविटी को मॉडिफाई किया है, इसके लिए भी आपके बॉडी में सोरनेस आ सकता है, क्योंकि बॉडी ने उसके लिए क्या किया है, रिएक्ट किया है। जो लोग स्पोर्ट्समैन होते हैं उनको भी ये एक्सपीरियंस करने मिलेगा कि अगर आप सपोज आप क्रिकेट खेल रहे हो तो बारिश के टाइम में आपका क्रिकेट टोटली बंद है, आप तीन तीन महीने आप क्रिकेट नहीं खेले हो और चौथे महीने आप ग्राउंड पे गए हो, तो आपकी body first day second day third day soreness आएगा आपके बॉडी में, आपकी बॉडी पेन करने लगेगी।
क्योंकि तीन महीने से आपकी आदत छूट चुकी है। बॉडी यूज टू हुई थी बट तीन महीने में आपकी आदत छूट चुकी है और बॉडी उसको वापस यूज टू करने के लिए ट्राई कर रही है और उसके लिए आपके बॉडी में सोरनेस आ रहा है। अब ये सोरनेस भी दो प्रकार का होता है, DOMS delayed onset muscle soreness and IMS immediate muscle soreness. For example आज आपने एक्सरसाइज किया तो आज ही एक्सरसाइज के तुरंत बाद आपकी बॉडी पेन करने लगेगी। और DOMS क्या है? Delayed onset muscle soreness. आपने आज एक्सरसाइज किया तो आपके बॉडी में पेन है या फिर सोरनेस है वो कल आएगा, कल आएगा, फिर उसके दूसरे दिन भी बहुत ज़्यादा होगा, उसके दिन भी थोड़ा सा और ज़्यादा होगा और उसके बाद वो निकल जाएगा। मतलब बेसिकली तीन चार दिन ये सोरनेस आपके बॉडी में रह सकता है। अब ये सोरनेस एंड मसल गेन, ये दोनों चीज़ का आपस में कुछ कनेक्शन है क्या? तो इसका आंसर है नहीं। सोरनेस आना ज़रूरी नहीं है मसल गेन होने के लिए। अब इसको बहुत सारे लोगों ने गलत तरीके से स्प्रेड करके रखा है कि मसल गेन करना है तो आपके बॉडी में पेन आना ज़रूरी है, बट ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ये पेन क्यों आ रहा था? क्योंकि आप जिम में नए नए थे या फिर आप धीरे धीरे प्रोग्रेस कर रहे थे, धीरे धीरे रिपीटेशंस बढ़ा रहे थे या फिर धीरे धीरे पाउंडेज बढ़ा बढ़ा रहे थे। इसके लिए आपके बॉडी उसके लिए रेडी नहीं थी और उसके लिए वो रिएक्ट कर रही थी। बट एक टाइम ऐसा आता है कि आप काफ़ी समय से रेगुलर हो जिम में, एवरीडे जिम कर रहे हो, एक्सरसाइज कर रहे हो, तो आपकी बॉडी उस चीज़ के लिए रेडी हो चुकी है, यूज टू हो चुकी है। तो एक टाइम के बाद आपके बॉडी में पेन आना बंद हो जाता है क्योंकि बॉडी यूज टू हो चुकी है। तो इसका मतलब ये नहीं हुआ कि आपका मसल गेन नहीं होगा, मसल गेन डेफिनेटली होगा, बट बहुत सारे लोग बॉडी में पेन नहीं आ रहा, सोरनेस नहीं आ रहा, इसके लिए बहुत ज़्यादा ओवर ट्रेनिंग करते हैं। और आपको पता है अगर आप ओवर ट्रेनिंग कर रहे हो तो आपका मसल लॉस होना तय है। तो आप ओवर ट्रेनिंग ना करें, लिमिटेड टाइम तक वर्कआउट करिए, प्रॉपर वर्कआउट करिए। अब कभी-कभी आपने ये भी एक्सपीरियंस किया होगा कि बहुत टाइम से आपके बॉडी में सोरनेस नहीं था, बट अभी सडनली एक दो दिन से आपके बॉडी में सोरनेस है, आप रेगुलर हो जिम में और आपकी बॉडी यूज टू हो चुकी है ये सोरनेस के लिए और आपका सोरनेस बंद हो गया था, बट कुछ दिन के बाद दो तीन दिन से आपके बॉडी में सोरनेस फील हो रहा है, आपकी बॉडी पेन कर रही है। अब इसका रीज़न क्या है? तो इसका रीज़न ये हो सकता है कि हो सकता है आपका रेस्ट कंप्लीट ना हुआ हो, आपकी नींद कंप्लीट नहीं हुई हो, राइट, आपका डाइट ठीक तरह से नहीं हुआ हो, क्योंकि मसल रिपेयरिंग करने के लिए प्रोटीन चाहिए और बाकी सारी एनर्जी के लिए फैट चाहिए, कार्बोहाइड्रेट्स चाहिए, वो तो वो आपके जो न्यूट्रिएंट्स है उसको आपने प्रोवाइड नहीं किया रहेगा बॉडी को, आपको मेंटल स्ट्रेस ज़्यादा हो सकता है। तो ये सारे रीजंस की वजह से भी आपके बॉडी में सोरनेस आ सकता है। ओके, बट सोरनेस नहीं आएगा तो मसल नहीं बढ़ेगा, ये कंसेप्ट बिल्कुल भी रॉन्ग है। No pain no gain ये बिल्कुल भी रॉन्ग है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। पेन नहीं हुआ तो भी आपकी बॉडी डेफिनेटली गेन करेगी, बट उसके लिए आपका ट्रेनिंग प्रॉपर होना चाहिए। जो आपका ट्रेनिंग सेशन है, वेट ट्रेनिंग सेशन है, वो प्रॉपर होना चाहिए, फॉर्म टेक्निक करेक्ट होना चाहिए, आपको वेट को चूज़ प्रॉपरली करना पड़ेगा, आपको एक्सरसाइज का सिलेक्शन प्रॉपर करना पड़ेगा। और ये सारी चीज़ें आप जब प्रॉपरली करते हो तो आपकी बॉडी डेफिनेटली ग्रो करेगी, आपके मसल डेफिनेटली ग्रो करेंगे। उसके लिए पेन आना ज़रूरी नहीं है। ओके, अब आप ये जो बड़े-बड़े बॉडी बिल्डर्स देखते हो या फिर जो लोग रेगुलर जिम में जाते हो उनको भी अगर एग्जांपल देखोगे तो उनके बॉडी में पेन नहीं आता, फिर भी उनकी बॉडी गेन तो हो रही है कि नहीं। ओके, तो ये जो कंसेप्ट है वो टोटली रॉन्ग है। अगर आप इसको फॉलो कर रहे हो या फिर ये दिमाग में अगर आप रख रहे हो तो उसमें आपका नुकसान है, आपका ओवर ट्रेनिंग होके आपका मसल लॉस हो सकता है। इसके लिए ये कंसेप्ट को आज ही बंद करें और ये दिमाग से हटा दे कि पेन नहीं हुआ तो गेन नहीं होगा, डेफिनेटली आपका मसल गेन होगा। सो गाइज आज के लिए इतना ही। आई होप ये आपको कंसेप्ट दोनों फैट लॉस का एंड स्वेट का रिलेशन नहीं है और सोरनेस का एंड मसल गेन का रिलेशन बिल्कुल भी नहीं है, दोनों अपने अपनी जगह पे है। तो मैं आशा करता हूँ कि ये जो दोनों मिथ्स है आपके क्लियर हुए रहेंगे और आज से ही आप आपके वर्कआउट में मॉडिफिकेशन करेंगे, उसको इम्प्रूव करेंगे ताकि आप बहुत जल्दी अपने गोल तक पहुंचो, अपना टारगेट अचीव कर सको। ओके, थैंक यू गाइज। अगर वीडियो पसंद आया होगा तो इसको लाइक, कमेंट और शेयर करना। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है अभी भी तो इसको सब्सक्राइब भी करना। Thank you.